Hello students, welcome back Gajanand academy YouTube channel. क्या डिस्कस करने वाले हैं आज हम डिस्कस करेंगे आपकी Exercise 3.4 से पहले जो एग्जांपल नंबर 20 है उसे। तो क्या कह रहा है आपको, चलिए स्टार्ट करते हैं। Find the solution of sine x equals to minus root three by two. अब देखो मेरी बात सुनो, हमें यहाँ पे जो सॉल्यूशन निकालना है, हमारे लिए वो सॉल्यूशन कौन से है, हमारे लिए सॉल्यूशन है वो जनरल सॉल्यूशन। तो अगर आपने जनरल सॉल्यूशन से रिलेटेड लास्ट वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके पहले वो चेकआउट जरूर कर लेना। वहां आपको जो जनरल सॉल्यूशन की इक्वेशंस बनती है वो किस तरीके से डिराइव होती है वो अच्छे से एक्सप्लेन करा हुआ है ना, वो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो back to our question, sine x equals to minus root three by two. तो यहाँ पे क्या कह रहा है, मेरी बात सुनो, पहले तो ये बताओ मुझे कि अगर ये sine x equals to minus root three by two दिया है तो ये रूट थ्री बाय टू जो वैल्यू देख रहा है आपको, ठीक है, तो मुझे बताओ कि साइन के अंदर जो है रूट थ्री बाय टू कहाँ होता है। जैसे देखो ये जो रूट थ्री बाय टू है ना, इसकी बात कर रहा हूं मैं, मैं आपसे कह रहा हूं इस रूट थ्री बाय टू, यानी कि मैं कह रहा हूं आपसे कि sine root three by two होगा साइन सिक्सटी डिग्री पे, होगा नहीं होगा सिक्सटी डिग्री पे, पहले ये बताओ क्लियर हुआ नहीं हुआ। हाँ सर, कैसे आपको जो है इस क्वेश्चन तक पहुंचना है वो बता रहा हूं मैं। पहले रूट थ्री बाय टू का होता है zero half one by root two root three by two, यानी कि साइन सिक्सटी डिग्री पे। साइन सिक्सटी डिग्री को क्या कहते हो आप, pi by six, pi by four, pi by three, यानी कि साइन पाई बाय थ्री जो है वो रूट थ्री बाय टू होता है। हाँ सर ये बात समझ में आ गई, लेकिन मुझे रूट थ्री बाय टू नहीं चाहिए, मुझे minus root three by two चाहिए। अब आप इस साइकिल पे आओ, ये आपके पास टू पाई है, ये आपके पास पाई बाय टू है, ये आपके पास पाई है, ये आपके पास थ्री पाई बाय टू है। अब मुझे आप ये बताओ, ये all positive, sine positive, tan positive और ये सी पॉजिटिव यानी कॉस पॉजिटिव, बाकी सब नेगेटिव। अब साइन के अंदर माइनस कौन कौन से क्वाड्रेंट में, माइनस बोल रहा हूँ, प्लस नहीं बोल रहा हूँ, माइनस। देखो इसमें तो ऑल पॉजिटिव होता है, ये नहीं होगा, इसमें साइन पॉजिटिव होता है, इसमें हो ही नहीं सकता। केवल टेन और कॉस के अंदर जो है साइन नेगेटिव होगा, बाकी सब में क्या होगा, पॉजिटिव होगा। ये बात क्लियर हो गई? हाँ सर हो गई। अब मुझे कैसे लेना है इसको, अब मुझे अगर साइन के रूट थ्री बाय टू को किस क्वाड्रेंट में गिराना है, या तो इस क्वाड्रेंट में गिरा सकता हूँ या इस क्वाड्रेंट में गिरा सकता हूँ, दोनों में इसको एक ही क्वाड्रेंट में गिरा सकता हूँ। हाँ सर, इस, ये बात समझ में आ गई। अब मैं ये बीच वाली लाइन तो ले नहीं सकता, बताओ क्यों नहीं ले सकता, क्योंकि ये मेरे पास कौन सी होती है, ये मेरे पास होती है चेंजर लाइन। ध्यान से देखना बिल्कुल एकदम अच्छे से कैसे फॉर्म कर रहा हूं मैं, यानी कि मुझे केवल यही जो लाइन है इसके ऊपर पाई या टू पाई में से कोई एक चूज करना पड़ेगा। हाँ सर समझ में आ गया, आ गया समझ में, ठीक है। तो टी वाले इस क्वाड्रेंट में कैसे पहुंचा जा सकता है सर, इस क्वाड्रेंट में कैसे पहुंचा सकता है, इसमें पहुंचा जा सकता है sine pi minus pi by three, ऐसे तो होता है। Sine pi minus pi by three का मतलब क्या हुआ, पाई में से माइनस करा जैसे ही, सॉरी प्लस है ना, हमें आगे बढ़ना है, आगे बढ़ना है ना, आगे प्लस इस क्वाड्रेंट में घुसना है हमको, है ना, ये वाले थर्ड वाले क्वाड्रेंट में। तो पाई के साथ मैं प्लस करूंगा, वैसे ही कौन से क्वाड्रेंट में आ जाऊंगा मैं, थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाऊंगा। कौन से क्वाड्रेंट में आ जाऊंगा, थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाऊंगा, आ जाऊंगा। ठीक है सर, आ गई बस में, क्लियर है यहाँ तक? ठीक है सर क्लियर है। तो।
ओके, यानी कि sine pi plus pi by three की वैल्यू पता है क्या होती है? इसकी वैल्यू होती है minus sine pi by three. ये बताओ चीज समझ में आएगी नहीं आ गई? आ गई सर। यानी कि साइन माइनस का साइन पाई बाय थ्री का मतलब कौन है? Minus root three by two है। और इसको आगे सॉल्व करोगे तो कैसे बनेगा सर? ये वैल्यू बन जाएगी, एलसीएम लेंगे थ्री पाई और ये वन पाई, यानी कि फोर पाई बाय थ्री। ये बताओ चीज समझ में आई नहीं आई? ओके, ये बात समझ में आ गई? हाँ सर आ गई। यानी कि हमारे पास वैल्यू आ चुकी है ये, यानी कि अब मैं कह सकता हूं ऐसा साइन एक्स जो है वो किसके इक्वल है? वो है माइनस, वो है इक्वल आपके लिए एक मिनट, हाँ वो इक्वल होगा sine pi plus pi by three से, समझ गए? यानी कि minus root three by two की जगह मैंने ये लिख दिया है, ठीक है, समझ में आ गया? आ गया सर। अब sine x equals to sine, ये हो गया आपके पास फोर पाई बाय थ्री। अब हमने बेसिक वाली क्लास करी थी, इसमें थ्योरम वन डिस्कस करी थी हमने, क्या कहती है बताओ थ्योरम वन? थ्योरम वन जो है वो हमें कहती है कि अगर हमारे पास sine x equals to sine y है तो मैं x equals में क्या कह सकता हूं? मैं कह सकता हूं n pi plus minus one की पावर n और ये आपका y और n जो है वो बिलोंग करेगा किसको? इंटीजर्स को। ये बता समझ में आएगी आपको? ये तो है आपका जनरल सॉल्यूशन। तो इसके लिए ये आपका x है और ये आपका कौन है? Y है भाई, तो इसमें पुट कर दो, यानी कि आपके पास जो जनरल सॉल्यूशन निकल चुका है वो क्या निकला? x equals to n pi plus minus one की पावर n, y की जगह मैं लिख रहा हूँ फोर पाई बाय थ्री और यहाँ मैं लिख रहा हूँ, एक मिनट, यहाँ मैं पुट कर रहा हूँ n जो है वो बिलोंग करेगा किसको? इंटीजर्स को। ये बताओ समझ में आया क्या? ये हो गया आपका आंसर एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी। समझ में आया कैसे पुट करना है? पहले आपको इस तरीके से समझना है कि माइनस की वैल्यू है या प्लस की वैल्यू जो भी है वो कौन से क्वाड्रेंट में जाएगी, माइनस है तो माइनस, प्लस है तो प्लस। उसके बाद आपके पास y की वैल्यू निकलेगी, उस y की वैल्यू को आपको इस इक्वेशन में रखना है, हो गया आपका कारण। क्लियर है? अगर आपको फिर भी थोड़ा सा डाउट लगा तो पहले मेरे हिसाब से आपको पहले जो theorem one, theorem two, theorem three जो आपके दिख रखी है एनसीईआरटी के अंदर ना, उसे चेकआउट करो, वहां से क्लियर नहीं होता। हमारी जो वीडियोस है प्लेलिस्ट में जाकर चेकआउट करो, पहले हमने उसकी वीडियोस बना रखे हैं अच्छे से, तो वही क्लियर हो जाएगा और उसके बाद आगे की एक्सरसाइज देखना बहुत ईजी है। क्लियर है? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एग्जाम्पल के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।